बुरू जनों तथा इस पर्ट्यों के सामिल मेरे वरिस व्यमकनिष्ट भाई भैनों जैसा कि हम सब जानते हैं आज आज हम हिंदी जीवर के उपलक्स में इकट्टे होए है तो मैं आज आप सभी को हिंदी पर एक ध्वाशाण सुनाना चाहती हूँ हिंदी मेरा देश हिंदी मेरी मत्र भाषा जी हा दोस्तों हिंदी मेरी मत्र भाषा यहीं तो है हिंदी की परिभाषा जैसा कि हम सब जानते हैं, हिंदी हमारे दिल की भासा, हिंदी हमारे लोजगार का जरिया और हिंदी हम सब कुआपद में जोड़ने वाला एक संतर्फुत्र हिंदी हिंदे में एक ऐसी जुबान है, जो कश्मीर से लिकर दन्या कुमारी तक सारे देश को एक धागी में पिरोती है तो क्या, तो क्या दोस्तों सीथी को एक भी दिन में एक भी दी बस्पन समेटा जाना मुंकिन है सायर नहीं, हिंदी किसी एक दिन की मोत आज भी नहीं है हिंदी का गौरव आज देश में नहीं, बल्कि पूरे विश्व में भड़ा है ऐसे में हमें अपनी भासा, अपनी जुबान को सलाम करना तो बनता है 14 सिदंबर 1949 को सभी धान सभाने नीडे लिया था कि भारत की राज भासा हिंदी ही होगी इस नीडे को मैत्व देने के लिए और हिंदी की उप्योंग को प्रजलिक करने के लिए 1903 के उपरान हर साल 14 सिदंबर को हिंदी दिवर के रूप में मनाया जाता है हिंदी भारत को एक जुद रखती है आज के आगनी टूप में अंग्रेजी सब्दों का उप्रों हो जाता है हिंदी राष्ट भाता के साथ राष्वाता भी है मात्र भाता भी है हाँ और है एक सरल भाता भी है और किसी को भी से पढ़ने लिखने बोलने समझने इत्यादी कोई भी परेशाने नहीं होती कोई भी जहां तक की हमारी परदान मंतरी स्री नगेदर मोणे जी भी अपनी मात्र भाता हिंदी को भड़ावा देते हैं और उन्होंने साइम्त राफ्रत हम के भी हिंदी में ही संभोधित क्या था तो हमें अपनी मात्र भाता पर गर्व करना चाहिए और उसका सम्मान भी करना चाहिए हिंदी भाता इंदुस्ताना के दिल की भाता और हैं उनके दिल पर राज भी करती है हिंदी बाता दिस्ल में बॉली जानी बारेजल है यह बड़ा देना चाहिए उसका समान करना चाहिए उसका गर्व करना चाहिए तो आज हम सब मिलकर संकल्प करते हैं कि हम अपनी मात्रभासान हिंदी के विकास में अपनी ओरतें हर संभव परियाद करेंगे और यसा संभव उप्योग भी करेंगे हम हिंदी है हिंदी का हम सब को अभीमान है हम हिंदी है हिंदी का हम सब को अभीमान है सारी भासा एंप्यारी है पर पर हिंदी हमारी जान है पर हिंदी हमारी जान है जैहिन जैहिन की